byju's जो कि एक एडटेक कंपनी है, वो वो आप ज़रूर जानते हो कि वो क्या करती है। और या आप ये भी जानते होंगे कि आपको बहुत byju's से फ़ोन आया होगा, वो आपको कन्विंस करेंगे कि आप उनका कोर्स ले लो ताकि आपका जो स्टूडेंट या आपका जो बच्चा है वो अच्छे से अपना फ्यूचर बना पाए। लेकिन ये उनकी पूरी झोल है, वो ऐसा क्या करते हैं कि जो पेरेंट्स हैं वो कन्विंस हो जाते हैं इतने बड़े बड़े अमाउंट देने के लिए, वो भी इन फ्रंट ऑफ या सामने सामने खड़े खड़े वो वन वन लाख रुपीज़ यूं ही उसको कैश में दे रहे हैं। ऐसा तो कैसे कन्विंस करते हैं byju's वाले। हम लोग एग्जांपल ले लेते हैं एक सिंपल सी बॉय राहुल मिश्रा का। या सो ये राहुल के घर पे फ़ोन आता है कि राहुल मिश्रा के पेरेंट्स बात कर रहे हैं। सो या वो लोग बोलते हैं हाँ हम लोग राहुल मिश्रा के पेरेंट्स बात कर रहे हैं, आप बताइए आप कौन हो। सो वो बोलते हैं I am from byju's, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जो राहुल है उसको अपने कॉलेज या उसके अपकमिंग फ्यूचर में क्या करना है और उसको क्या डिग्री लेनी है। सो या वो लोग बोलते हैं कि उसको इंजीनियरिंग करनी है, साथ ही साथ उसको कोडर भी बनना है। सो वो बोलते हैं कि अगर उसको इंजीनियरिंग करनी है तो ईजिली उसको साइंस और मैथ्स एकदम अच्छा उसको आना चाहिए। अगर उसको एक एवरेज इंजीनियर नहीं बनना तो उसको अच्छे से मैथ्स और साइंस आना चाहिए। सो या उन्होंने क्या करा, उस उन्होंने कुछ ईजी क्वेश्चंस दिए जो कि राहुल को सॉल्व करना था विद इन फोर मिनट्स। और इतने इजी क्वेश्चन है कि जो राहुल है उसने वो क्वेश्चन को खाली टू मिनट्स में ही सॉल्व कर दिया। या और उसके बाद फिर उसके जो पेरेंट्स हैं वो बोलते हैं कि वो बिजी रहते हैं इसलिए राहुल को उनको ट्यूशन क्लासेस भेजना पड़ता है। लेकिन फिर byju's उन, उनको कहता है कि byju's उसका जो बेस है उतना स्ट्रॉन्ग बना देगा, ना ही उसको किसी ट्यूशन ना ही स्कूल्स की भी जरूरत पड़ेगी, उसका जो फ्यूचर है वो सिंपली सेफ बन जाएगा। या ऐसी चीज़ बोली, जो चीज़ सुनने के बाद जो राहुल के पेरेंट्स है वो बहुत ही ज़्यादा कन्विंस हो गए थे उनका कोर्स लेने के लिए। लेकिन या इस ऐसे नॉर्मल से दो सेंटेंस बोलने के बाद भी कोई कोर्स ले नहीं लेगा। सो उन्होंने उनको थोड़ा टेस्ट लिया राहुल का, सो और टेस्ट लिया, उसमें राहुल से पूछा कि अगर आपके पास फिफ्टीन बॉल्स हैं और आपके पास बॉक्सेस हैं, एक बॉक्स के अंदर टू बॉल्स आते हैं तो आपको फिफ्टीन बॉल्स कितने बॉक्सेस में जाएंगे। सो या राहुल को ये क्वेश्चन था थोड़ा टफ पड़ा और उसने और ये जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करने के लिए हमें नॉलेज होनी चाहिए फ्रैक्शंस की, जो जो कि एक नॉर्मल सा सिक्स टू एट स्टूडेंट के लिए थोड़ा सा हार्ड पड़ जाता है इतना मेंटली सॉल्व करना। और byju's के जो एग्जीक्यूटिव्स और जो सेल्स मैनेजर है वो जानते हैं कि ये जो क्वेश्चन है ये हार्ड होते हैं, तो भी उन्होंने यही क्वेश्चन पूछा और पेरेंट्स को ये चीज़ नहीं पता कि जो क्वेश्चन हार्ड है। और जो राहुल है उसने उसको सॉल्व करने में टाइम ले लिया और सिंपल सी बात उन्होंने उनको बोल दिया कि जो राहुल है उसका जो कैलकुलेशन है वो थोड़ा स्लो है और अगर इसी तरह चलता रहा तो चांसेस है कि जो राहुल के जो मार्क्स हैं जो अभी एकदम टॉपर लेवल पे हैं वो आगे जाके एवरेज बन जाए और वो एक इंजीनियरिंग ना करके वो एक कॉमर्स का स्टूडेंट बन जाए। और कॉमर्स का नाम सुनते ही हमारे इंडियन पेरेंट्स या सो या ऐसा कर सुनते ही जो उनके जो उसके जो पेरेंट्स थे वो थोड़ा घबरा गए इस और ऐसे ही जो सेल्स एग्जीक्यूटिव था वो कंटिन्यू करता गया बातें और विद इन वन आवर उसने उनको मना लिया one lakh twenty thousand rupees का कोर्स लेने के लिए उनके सामने ही।
उन्होंने चालू फ़ोन पे उसको पैसे ट्रांसफ़र कर दिए rupees one lakh twenty thousand for seven years course of Byju's. So ऐसे तो कौन सी कन्विंसिंग पावर थे बायजूस के सेल्स एग्जीक्यूटिव्स में और ऐसा क्या खास है बायजूस में जो हमारे पास नहीं है या फिर या नॉर्मल स्कूल्स और ट्यूशन चीज़ वो चीज़ें प्रोवाइड नहीं कर पाती है। सो या आज मैं आपको उसके बारे में बताने वाला हूँ, पूरा वीडियो एंड तक देखना तभी आपको समझ आएगा कि एक स्कैम है या फिर उनकी स्ट्रेटजी है। सो या enjoy the video guys. Guys बात करते हैं बायजूस की टॉक्सिक सेल्स बिहेवियर की। मतलब जो बायजूस है वो अपने पेरेंट अपने हमारे पेरेंट्स को कैसे कन्विंस करता है ऐसे ये कोर्स लेने के लिए। नॉर्मल सा मैंने आपको एग्जांपल दिया राहुल का, लेकिन ऐसे ही वो बहुत ही ज़्यादा अलग अलग स्ट्रेटजीज यूज़ करता है। लाइक अगर आप कन्विंस हो गए उसके एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए, अगर आपने कभी उसकी ऐड देख ली, ऑफकोर्स ये बात है यूट्यूब पे भी उसकी ऐड बहुत बार आती है और एटलीस्ट वाइट हैट जूनियर तो बहुत चला था अभी बीच में, अभी कम हो चुका है। लेकिन या अगर आपने बायजूस का एप्लीकेशन डाउनलोड करा तो वहाँ पर आपको पता होगा कि बुक अ फ्री फ्री ट्रायल का ऑप्शन आता है जो कि 15 डेज के लिए आपको फ्री ट्रायल देगा। और जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हो वो आपको आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, आप अपना मोबाइल नंबर एंटर करोगे और आप अपने फ्री ट्रायल के लिए रजिस्टर हो जाओगे। फिर आप 15 डेज तक फ्री ट्रायल करोगे और उसी बीच जो सेल्स मैनेजर्स होंगे वो आपके पेरेंट्स को कॉल करेंगे या फिर जिसका भी आपने नंबर दिया होगा उसको कॉल करते रहेंगे कि आपको कोर्स ले लेना चाहिए। आपकी परफॉर्मेंस देख के वो आपको कोर्स बताएंगे कि अगर आपको, आपको आपकी परफॉर्मेंस अच्छी है आपको 1 लाख का कोर्स लेना चाहिए, 60,000, 20,000, ऐसे करते करते वो बोलता है कि आपको ये वाला कोर्स लेना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, जो पेरेंट्स मिडिल क्लास होते हैं जो कि 1 लाख रुपीज़ एफर्ट नहीं कर पाते हैं अपनी नॉर्मल फीस के लिए, वो बायजूस को उनके सामने दे देते हैं। ऐसा कैसे? बायजूस ने बहुत सारी लीडिंग लोन कंपनीज के साथ भी कोलैब करा हुआ है, जिसकी वजह से जो पेरेंट्स हैं वो उनको मान जाते हैं कि उनको पेमेंट कर देना चाहिए। और बायजूस मानता है कि वो अपने फ़ोन कॉल में कभी भी लोन या आउटस्टैंडिंग अमाउंट जैसे शब्द यूज़ नहीं करता, वो सिंपली यूज़ करता है ई एम आई वर्ड जो कि मीन करता है मंथली पेमेंट। तो पे तो आधे से ज़्यादा फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा पेरेंट्स तो एक इंटरव्यू में पता चला है कि जो फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा पेरेंट्स हैं उनको पता ही नहीं है कि वो एक लोन के लिए साइन अप कर रहे हैं बायजूस का कोर्स लेने के लिए। और यही था स्कैम बायजूस का अपने ये टॉक्सिक बिहेवियर के बारे में। और गाइस सबसे बड़ी बात, ये जो टॉक्सिक बिहेवियर था इसके अंदर जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट पेरेंट्स का होता था, एवरेज इन्वेस्टमेंट, वो था सिक्सटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। मतलब अगर ट्वेंटी थाउजेंड लोगों ने भी अगर उसके लिए साइन अप कर लिया तो भी उनको करोड़ों का प्रॉफिट ईजिली बन जाएगा। और साथ ही साथ जो बैंक के बैंक या लीडिंग लोन कंपनीज के साथ उन्होंने कोलैब कराए, लीडिंग लीडिंग लोन कंपनीज के भी मज़े हो जाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं पहले आपको बताना चाहूँगा वाइट हैट जूनियर के स्कैम के बारे में, क्योंकि जो वाइट हैट जूनियर का स्कैम है उससे ही आगे जो स्टोरी है वो, वो रिलेटेड है, जिसकी वजह से आपको उसका जो डार्क साइड है वो समझ आने वाला है। सो वाइट हैट जूनियर जिसको नहीं पता होगा वो मैं बता देता हूँ, सबको पता ही होगा, लेकिन फिर भी white hat junior is known for coding. वो बोलता है कि इतनी अच्छी कोडिंग हो जाएगी कि, कि जो आपका जो बेस है कोडिंग में वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आप मिनिमम टू ईयर्स में एक बहुत ही ज़्यादा अच्छे कोडर बन जाओगे। और उसके लिए उन्होंने एग्जाम्पल डिसाइड करा एक वुल्फ गुप्ता नामक बंदे की, जो कि एक नाइन इयर्स का नॉर्मल स्टूडेंट था, जो कि स्कूल जाने वाला स्टूडेंट था हमारी तरह ही, मैं नाइन ईयर्स का नहीं हूँ लेकिन हाँ वो एक नॉर्मल स्टूडेंट था नाइन ईयर्स का ही, लेकिन उसने नाइन ईयर्स में ही कोडिंग सीख के 1.2 करोड़ का पैकेज क्रैक कर लिया। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो इसकी जो एज है वो कभी 14 इयर्स, कभी 9 इयर्स, और जो साथ ही जो प्रैक्टिस और साथ ही साथ जो पैकेज है वो कभी 1.2 करोड़, कभी 100 150 करोड़ बन जाता है, जो कि पता चल जाता है कि वो एक स्कैम है। और यही चीज़ से ये पक्का दिख जाता है कि ये जो बताना चाहते हैं व्हाइट हैट जूनियर वाले, वो एक फ्रिक्शनल स्टोरी है और वो एक रियल स्टोरी नहीं है। और अभी अगर आप व्हाइट हैट जूनियर की वेबसाइट पर जाते हैं, अगर आपको एक कोर्स लेना है, सो या आप नोटिस करोगे जो बेसिक से कोर्स है जो कि है वो है seven hundred and two hundred rupees का। और इस, और ये इतनी फ्रिक्शनल स्टोरी सुनने के बाद भी ट्वेंटी थाउजेंड से भी ज़्यादा लोगों ने ये जो कोर्स है seven thousand two hundred rupees का वो लिया। मिनिमम बोल रहा हूँ मैं कि मिनिमम जो बेसिक सा कोर्स है वो है seven hundred two hundred rupees का, और ट्वेंटी थाउजेंड लोगों में इन्होंने टॉप टॉप जो कोर्स है वो भी लिया ही होगा, जो कि है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड का। सो अगर हम लोग मिनिमम का प्रॉफिट देखें जो कि है seven thousand two hundred rupees into twenty thousand, वो बन जाता है fourteen crore and forty lakh rupees. So आप समझ सकते हैं व्हाइट हैट जूनियर कैसा स्कैम करा है, just by a fictional story उन्होंने फोर्टीन करोड़ का प्रॉफिट बना लिया है। सो बायजूस ऐसे बहुत बड़े बड़े स्कैम्स कर चुके हैं जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। सो या वीडियो कंटिन्यू करते हैं। गाइस दूसरा पॉइंट है बायजूस का, वो है उनका रिफंड स्कैम। या रिफंड स्कैम भी एक बहुत ही ज़्यादा मेजर इशू है बायजूस के अंदर। हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं अनिता सिंह का, जो कि है उत्तर प्रदेश में के गोरखपुर से, जिन्होंने उन्होंने जिसमें उन्होंने बोला कि उन्होंने अपने डॉटर के लिए एक कोर्स लिया था जिसके अंदर फिफ्टीन डेज का फ्री ट्रायल था। उन्होंने फ्री ट्रायल के, के लिए उसमें साइन अप करा और साथ ही साथ उसमें ऐसा भी लिखा था कि फिफ्टीन डेज की रिफंड पॉलिसी होती है, इसलिए उन्होंने पेमेंट कर दिया। और उसके बाद फिफ्टीन डेज बाद उन्होंने उन, उन फिफ्टीन डेज के अंदर ही उन्होंने ऐसा बोला कि उनको जो स्टडी मटेरियल है उनसे उनको सेटिस्फेक्शन नहीं है और उनको अपना जो कोर्स है वो कंटिन्यू नहीं करना है। सो या जो जो उनका जो एग्जीक्यूटिव था वो उनको बार बार कॉल कर रहा था कि आपको ये ले लेना चाहिए, ई एम आई करिए, E M E M I करिए, और उनको फोर्स करा गया ई एम आई पे करने के लिए। और ई एम आई पे करते करते वो उन्होंने कुछ मंथ्स तक ई एम आई पे करा और जब उनकी कैपेसिटी के बाहर हो गया ई एम आई पे करना, क्योंकि पढ़ाई भी अच्छे से नहीं हो रही थी, तब उन्होंने ई एम आई बंद पे करना बंद कर दिया। और तभी उनको थ्रेट्स और अब्यूसिव कॉल्स आना चालू हो गए, जिसके अंदर बहुत ही अब्यूसिव लैंग्वेज और साथ ही साथ धमकियाँ भी थी। लाइक उनको पहले तो कॉल आया अब्यूसिव लैंग्वेज का बायजूस से, और उसके बाद फिर उनको कॉल्स आए कि घर पे घुस के मारेंगे और घर से उठवा लेंगे, क्योंकि जो बायजूस है वो हमारे लोकेशन में ट्रेस कर सकता है। ऐसा हुआ था। उनकी ये जो प्रॉब्लम थी ये तब सॉल्व हुई जब उन्होंने एक पोस्ट डाला लिंक्डइन पे, और तब तक वो उनको बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, लेकिन जो पोस्ट था वो बहुत ज़्यादा वायरल हो गया। उसके बाद जो उनका इशू था वो रिसॉल्व हो गया। और ऐसा देखें तो इनका इशू रिसॉल्व हुआ, ऐसे लाखों लोग होंगे जो बायजूस स्कैम के अंदर फंसे होंगे और उनको अपना रिफंड नहीं मिलता होगा, धमकियाँ भी बहुत सारी मिलती होगी। गाइस तो फिर पहले आगे बढ़ने से पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि ये जो इनकी जो चेन है वो इतने सारे स्कैम्स के बाद भी चलती कैसे है। गाइस मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि हर एक पेरेंट या हर एक स्टूडेंट इंडिविजुअल ऐसा मानता है कि बायजूस अच्छे से नहीं पढ़ा रहा है। बहुत सारे लोग हैं जो सेटिस्फाइड है बायजूस की स्टडीज से। इनफैक्ट मेरे भी कुछ फ्रेंड्स हैं जो कि बायजूस से ही पढ़ते हैं और उनमें बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट है उनके पहले की परफॉर्मेंसेस से।
लेकिन क्या आपने कभी भी सोचा है कि बायजूस कॉल करके जब बोलता है कि आप ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, या फिर आप हमारा ये वाला कोर्स ले लो, और हम लोग कन्विंस करके हम लोग कोर्स लेके कंटिन्यू कर भी कर, कर भी लेते हैं, हमारी पढ़ाई अच्छे से रहती है, हम लोग अच्छा से कॉलेज लेते हैं और एंड में जाकर हम लोग अच्छी सी जॉब या स्टार्टअप भी स्टार्ट कर देते हैं। लाइक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, बायजूस ने कॉल कर पूछा आपको क्या बनना है, अगर आपके पेरेंट्स ने बोला कि राहुल को एक डॉक्टर बनना है तो वो लोग बोलेंगे आपको आकाश इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लेना चाहिए जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, सो जो कि ओन करता है बायजूस। अगर आप, अगर आप, अगर राहुल को फ़ोन आता है और अगर उसके पेरेंट्स बोलते हैं उसको कोडा बनना है तो वो लोग बोलेंगे उसको हैश लर्न या फिर वाइट हैट जूनियर ज्वाइन कर लेना चाहिए जो कि ओन करता है बायजूस। उसके बाद अगर वो बोलता है कि उसको एक स्टार्टअप या बिजनेस नॉर्मल सा करना है तो उसको वो क्लैट का कोर्स भेज देंगे जो कि या बायजूस से ही चलता है। सो, इतना दिमाग लगाने के बाद भी अब देखो हम लोग पढ़ते पढ़ते बड़े हो जाएंगे। I am not a Byju's student, लेकिन मैं दूसरे की बात कर रहा हूँ, पढ़ते पढ़ते हम लोग बड़े हो जाएंगे, अच्छा खासा हमारा कॉलेज भी पास हो जाएगा, उसके बाद हम लोग अच्छी खासी जॉब कर लेंगे और हमारी फैमिली डेवलप हो जाएगी। फैमिली डेवलप होने के बाद हम लोग समझेंगे कि हमने बहुत ही ज़्यादा अच्छी पढ़ाई करी बायजूस से और हम लोग फुल्ली सेटिस्फाइड थे उससे। और हम लोग क्या करेंगे, हमारे जो इंडिविजुअल्स होंगे, हमारे जो बच्चे होंगे, हम लोग उनको उसको भी उसको भी डाल देंगे बायजूस में, क्योंकि बायजूस से हम लोग सेटिस्फाइड थे। सो या गाइज वो था इसका स्कैम नंबर टू। गाइज अभी जो बायजूस का स्कैम है इसके अंदर हम लोग तो कुछ चेंज नहीं कर सकते और हम लोग खाली एक ही होप कर सकते हैं जो हमारी सरकार है, हमारे इंडियन गवर्नमेंट एजुकेशन सिस्टम को अच्छे से करे, क्योंकि जब तक इक्वालिटी नहीं होगी एजुकेशन सिस्टम एक स्टेबल नहीं बन पाएगा। और गाइज ये जो कुछ पॉइंट्स थे ये मैंने कहीं से नहीं लिए, ये मेरे कुछ स्टडी पॉइंट्स थे, मेरे कुछ केस स्टडी पॉइंट्स थे। सो या मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो बायजूस है वो पूरा ही स्कैम है, या फिर मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जो बायजूस है वो वेस्ट है, आप मना ही करो। मैंने जैसे बोला कि कुछ लोगों को उसको सेटिस्फेक्शन होता है, कुछ लोगों को नहीं होता, मैं उतना ही बोलना चाहता हूँ। और या जब तक इक्वालिटी नहीं होगी हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा ही रहेगा। अगर ये कोई पेरेंट इसका वीडियो देख रहा है तो या मैं प्लीज़ उसको बोलना चाहूँगा कि अपने बेटे को किसी और से कंपेयर मत कीजिए, क्योंकि सामने वाले को अगर हम लोग देखें उसका उसके गोल्स कुछ और होंगे, हमारे बेटा या बेटी के गोल्स या कुछ और होंगे। हमें हमें खुद ही उसके गोल्स समझने, हमें ही उसको सपोर्ट करना चाहिए। बस अगर ऐसे ही चलता रहा तो जैसे जैसे हमने देखा कि राहुल जैसे बच्चे और उनके पेरेंट्स को ईजीली ऐसे कंपनीज ठग लिया करेंगे। अगर वो एक घंटे में एक लाख बीस रुपये दे सकते हैं तो ऐसे तो अगर उनको दो तीन दिन में फ़ोन आते रहे या फिर हर महीने भी फ़ोन आते रहे तो भी उनका बहुत ही ज़्यादा बड़ा लॉस हो जाएगा, क्योंकि वो एक नॉर्मल सा एक कैश पेमेंट नहीं, वो एक लोन में पेमेंट कर रहे हैं। इनफैक्ट इनफैक्ट वो लोग इस लोन को नाम दे देते हैं ईएमआई का। इसलिए गाइस अगर आपको कॉल आता है कि अगर आप ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको किसी भी बायजूस या कोई भी एग्जीक्यूटिव का कॉल आता है कि हम एजु, एजु, एजुकेशन सिस्टम में बिलीव नहीं करते, हम लोग अच्छे से आपके बच्चे का बेस या सब कुछ क्लियर कर देंगे, सो या आप उससे अच्छे से जानकारी लीजिए और उसको पहले एक पेमेंट नहीं दीजिएगा, उसका फिफ्टीन डेज से पहले ट्रायल लीजिएगा, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो चांसेस हैं कि आप भी ठग लिए जाओगे। सो या गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में। Good bye.
Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled.
Everything and how careless we got. It's too late now. I remember you and me, and how careless we. It's too late.